तोयोटा यारिस और पॉपजी मोबाइल को प्रेसेंट्स ब्रेकिंग पॉइंट हाई अल्टिटूड वाफेर स्कूल को पावद बाई वीवी एलेवन प्रो पॉलिसी बाजार डॉट कॉम और एल आई सी ये है स्ट्रीम क्रॉसिंग 101 इसमें एक फॉजी ग्लेशियर के बरफीले पानी के तेज बहाव का सामना करता है लडाई में पहला फॉजी बिना किसी मदद के ठंडे पानी के पार जाता है और दूसरे किनारे पर कबजा करता है ताकि बची हुई टुकडी अपने बैटल लोड के साथ आसानी से पार जा सके ऐसे में जरा सा पैर फिसलना भी घा तक होगा यहां तापमान शून्य से नीचे है पानी का बहाव बहुत ही ज्यादा तेज था एक दो सकेंड के लिए तो मैं जैसे सुन हो गया था कुछ समझ नहीं आ रहा था सही सलामत उस पार जाना तकरीबन नामुम्किन है इंस्ट्रक्टर्स ने हर हार्निस को कसकर पकड़ रखा है बहाँ पानी आपको नीचे धकेल रहा होता है बहुत डर लगता है ऐसे में टिकपाना बहुत मुश्किल होता है ना तो आप पैर जमा पाते हैं और ना ही आपको कोई सहारा मिलता है हम अपनी वाकिंग स्टिक को नदी की ऊपरी तरफ जमाने के कोशिच कर रहे थे और नीचे तरफ उसे धकेल रहे थे ताकि हमें फोर्स मिल सके चलने के लिए पानी इतना ठंडा था कि मानो किसी ने हमारे शरीर के उपर बर्फ की सिल्ली रख दियो सांस उपर की उपर नीचे की नीचे दूसरी तरफ पहुँच कर इन्हें चैन आया हाई अल्टिटूड वार्फेर स्कूल में 72 घंटे के माउंटन सर्वाइवल का आज आखरी दिल है आज फिर तेज बहाव का सामना करना है इस बार हौज ने चुनौती बढ़ा दी है ये भारत के सबसे उग्र पहाडी योद्धा है हौज के चोटी के इंस्ट्रक्टर्स जो एलब्रस रशिया में इंटरनाशनल आर्मी गेम्स में भारत की शान बढ़ाते हैं एलब्रस रिंग इंटरनाशनल मिलिटरी गेम्स का हिस्सा है जो हर साल रशिया में होते हैं यहां टीम्स 28 मुकाबलों में हिस्सा लेती है यह कॉम्पिटिशन 13 दिनों तक चलता है पहली बार हॉस को मौका दिया गया है कि वो इस बड़े कॉम्पिटिशन में हिस्सा ले इन्होंने बहुत ही तेज बहाव का मुकाबला किया है और अब यह बीते साल के एलब्रस के रिकॉर्ड को तोड़ने की कोशिश करेंगे 14 लोगों की टीम को बैटल लोड के साथ इसे 15 मिनिट के अंदर पार करना होता है पर ये कोई कलाबाजी का प्रदर्शन नहीं है इन फौजियों को लडाई में ऐसा ही करना पड़ता है हिमाले की नदियों को पार करना ना मुम्किन होता है उन्हें उपर से पार करना पड़ता है ये टीम बहुत अच्छा प्रदर्शन कर रही है रसी पर एक एक करके फौजी तेजी से नदी पार कर रहे हैं एलब्रस टीम ने शांदार प्रदर्शन किया है इन सब ने सिर्फ 12 मिनिट 6 सेकंड में नदी पार कर ली एलब्रस टीम के रोमांचक प्रदर्शन से जोश में आए ये ट्रेनीज अब अपनी ताकत दिखाने को बेकरार है जब हमें इंस्ट्रक्टर्ज ने दिखाया तो लगा कि ये तो बहुत ही आसान है हमें लगा कि बस बॉडी को स्ट्रेट ही तो रखना है लेकिन विशेशग्यों की रहा पर चलना उतना आसान नहीं होता अगर आप अपनी बॉडी को रस्टी के सहारे सीधा नहीं रखेंगे तो रस्टी धीली हो जाएगी और ऐसा भी हो सकता है कि आप सीधे पानी में गिर जाए और अगर आप अपने साथ हत्यार या बैग लेकर जा रहे हैं तो हो सकता है कि वो भी पानी में गिर जाए अगर ठीक तरीके से इसे किया जाए तो बैटल लोड के साथ इसे पार करने का ये सबसे तेज तरीका होता है पर इसके लिए दम खम चाहिए क्योंकि इसमें अपनी सारी ताकत जोग देनी पड़ती है कल के मुकाबले आज स्ट्रीम क्रॉसिंग एक्सराइज पहतर हुई क्ला हुई क्ला हुई झाल झाल